Hello everyone and most welcome to our channel Extra Learning. आज के इस वीडियो में हम लोग b.ed 1st year का question paper करेंगे। ये question paper 2021 के एग्ज़ाम का है, यानी कि 2019-21 के सेशन वाले बच्चों का question paper है। उनका फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम कब होना चाहिए था 2019-21 के बच्चों का? 2020 में, लेकिन 20 में कोरोना की वजह से ये एग्ज़ाम नहीं हुआ। ये एग्ज़ाम कब हुआ? 2021 में। 2021 में CHILDHOOD AND GROWING UP का question paper है। ये एग्ज़ाम 3 घंटे का हुआ था और इसमें टोटल मार्क्स है 80। इस पेपर को आप लोग पूरे अच्छे तरीके से बना लीजिएगा तो 80 मार्क्स मिल जाएंगे आपको। और पास मार्क्स इस पेपर का 36 है। 36 नंबर आप लेके आ जाते हैं तो आप इस पेपर में पास कर जाइएगा। अगर आप लोग को ये लगता है कि बीएड में कोई भी फेल नहीं करता है तो ये बिल्कुल गलतफहमी है। फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम में जो लोग भी पास नहीं कर पाएंगे उनको सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम के समय दोबारा से एग्ज़ाम देना होता है फर्स्ट ईयर का। मतलब कि जब वो सेकेंड ईयर में होंगे तो जो फर्स्ट ईयर के बच्चे होंगे उन लोग का एग्ज़ाम चलेगा तो उनको भी फॉर्म फिल करना होगा जो फेल हो गए हैं। आइए पेपर को फिर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि attempt 4 question from each section, question number 1 is compulsory. मतलब कि क्वेश्चन नंबर 1 सबके लिए बहुत ज़रूरी है, सबको बनाने हैं। और क्वेश्चन नंबर 1 जैसे ही ख़त्म होगा उसके बाद 2 सेक्शन हैं, तो दोनों सेक्शन में 4 क्वेश्चन बनाना ज़रूरी है। मतलब कि सेक्शन ए में 4 क्वेश्चन बनाइएगा, सेक्शन बी में 4 क्वेश्चन बनाइएगा। ये जो क्वेश्चन नंबर 1 है ये 20 नंबर का है, इसमें 10 क्वेश्चन मिलेगा, एक क्वेश्चन 2-2 मार्क्स का मिलेगा और टोटल 20 मार्क्स का क्वेश्चन 1 होगा। क्वेश्चन 1 का पहला क्वेश्चन है, who said complex skill develops from simple skill. किसने बोला है कि कॉम्प्लेक्स स्किल जो है वो डेवलप कहाँ से होगा, तो सिंपल स्किल से होगा। इसका आंसर होगा विलियम जोन्स। एक बार आप लोग खुद से भी आंसर को क्रॉस चेक कर लीजिएगा। ऐसे मेरे हिसाब से यही सारे आंसर्स होंगे। Question number B, development of motor skill depends upon. मतलब कोई बच्चा जो है वो दौड़ने में, चलने में, इन सब में आगे निकल जाता है, अगर मोटर स्किल का डेवलपमेंट हो जाता है, मूवमेंट का, तो वो किस चीज़ पे डिपेंड करेगा? स्पीड पे, स्ट्रेंथ पे, कोऑर्डिनेशन पे, सब पे डिपेंड करेगा। चलने के लिए स्पीड भी चाहिए, स्ट्रेंथ भी चाहिए, मजबूत नहीं होगा पैर तो कैसे चल पाएगा, और कोऑर्डिनेशन भी चाहिए, है ना, हाथ और पैर का मतलब एक तालमेल होना चाहिए, तो तीनों चीज़ होगा, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ these.
क्वेश्चन नंबर सी है vocabulary of child up to two years is, मतलब दो साल तक बच्चे का वोकेबुलरी कैसा होता है, कितने वर्ड्स वो बोल पाते हैं। तो इसका आंसर आप लोग लगा लीजिए थ्री सेवन ज़ीरो वर्ड्स, तीन सौ सत्तर words. Question number D, which one is not a factor of language development. इसमें से कौन सा लैंग्वेज डेवलपमेंट में नहीं हेल्प करता है? Health, intelligence, environment, heredity. Health तो हेल्प करेगा, हेल्थ अच्छा होगा तभी लैंग्वेज डेवलपमेंट हो पाएगा। इंटेलिजेंस भी ज़रूरी है, अगर तेज़ ही नहीं होंगे तो कैसे लैंग्वेज सीख पाएंगे। इन्वायरमेंट भी ज़रूरी होता है, हाँ, लेकिन हेरिडिटी का कोई रोल नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपके मम्मी पापा इंग्लिश नहीं बोलना जानते हैं तो आप भी नहीं जानिएगा। तो हेरिडिटी इसका आंसर होगा, लैंग्वेज डेवलपमेंट में हेरिडिटी का कोई रोल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number E, which is incorrect about babbling. Babbling के लिए इनमें से कौन सा चीज़ गलत होगा? तो इसका आंसर होगा रियल स्पीच। बॉबलिंग जो है वो रियल स्पीच नहीं है। प्ले स्पीच भी है, नॉट रियल स्पीच भी है, और नन ऑफ दीज तो इसका आंसर होगा नहीं, तो इसलिए आंसर होगा option A real speech. Question number F, which is not a principle of development. Development के प्रिंसिपल्स आप लोग लर्न किए होंगे, तो प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट में इनमें से कौन सा चीज़ नहीं होता है वो बताना है। तो डायरेक्शन होता है डेवलपमेंट का प्रिंसिपल, है ना। डेवलपमेंट जो है, विकास जो है वो एक डायरेक्शन में होती है। सीक्वेंस भी होता है, मतलब पहले क्या डेवलप करेगा फिर क्या करेगा, एक उसका सीक्वेंस है। थर्ड ऑप्शन है डिसकंटिन्यूअस। डेवलपमेंट जो है वो कंटिन्यूअस होता है, प्रिंसिपल में ये लिखा हुआ है, यहाँ पे डिसकंटिन्यूअस दे दिया है तो ये नहीं होगा। उसके बाद है इंटरेक्शन, तो ये सारा चीज़ डेवलपमेंट का प्रिंसिपल है, जबकि डिसकंटिन्यूअस नहीं है, तो ऑप्शन थ्री आंसर है। Question number G, which is not true about adolescent. Adolescent के बारे में, किशोरावस्था के बारे में इसमें से कौन सा चीज़ सही नहीं है? इमोशनल लाइफ, इमोशनल लाइफ तो होता है उस समय। रिवोल्ट टू अथॉरिटी ये भी होता है, मतलब आंदोलन करते हैं ये लोग अधिकारी वगैरह के विरोध में। ऑटो इरोटिज्म भी होता है, है ना। ऑटो इरोटिज्म यानी क्या? ऑटो इरोटिज्म मतलब खुद से प्रेम करते हैं, तो ये भी होता है। इंट्रोवर्ट ये नहीं होगा, इंट्रोवर्ट वो लोग नहीं होते हैं। इंट्रोवर्ट यानी अंतर्मुखी, जो अपनी बात नहीं कह पाए, अंदर अंदर मतलब, अ, रह जाए, है ना, डर के या फिर किसी भी रीज़न से सामने में नहीं खुल करके बोले, स्टेज फियर हो, ये सारा इंट्रोवर्ट कहलाता है।
Question number H, adolescence is a period of great stress and storm and strike said by. Adolescence जो है वो ग्रेट स्ट्रेस मतलब बहुत स्ट्रेस का, स्ट्रेन का और स्टॉर्म स्ट्राइक का पीरियड है। ये कौन बोले हैं, किनका स्टेटमेंट है ये? तो इसका आंसर होगा जी स्टैनली हॉल। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? None of the above, D. Question number I, maturation is related to. Maturation जो है परिपक्वता, ये किससे रिलेटेड है? इसमें से इन्वायरमेंट से रिलेटेड है, हेरिडिटी से रिलेटेड है, दोनों से रिलेटेड है या नन ऑफ द एबव। तो मैचुरेशन जो है वो इन्वायरमेंट से भी रिलेटेड है और हेरिडिटी से भी रिलेटेड है। इसका आंसर होगा both of the above, C. इसमें आप लोग इसमें मत ध्यान दीजिए कि इसमें कौन सा टिक है। ये पेपर मुझे जहाँ से मिला है उस बच्चे ने ये सारे आंसर्स टिक किए हुए थे। तो आप लोग मेरे बात पे ध्यान दीजिए कि मैं जो बोल रही हूँ वो आंसर है, वो सारे आंसर्स मुझे लग रहे हैं। एक बार आप खुद से भी क्रॉस चेक कर लीजिए, हो सकता है आपका ओपिनियन डिफर कर जाए, लेकिन हमारे जो आंसर्स हैं वो 99.9% बहुत जगह से देखे हुए हैं, करेक्ट है। Question number J, according to Jones the period of childhood is. Jones के हिसाब से चाइल्डहुड का पीरियड कौन सा है? 6 साल से 12 साल। ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ पे ख़त्म हो गया। अब नेक्स्ट है सेक्शन ए। सेक्शन ए में 4 क्वेश्चन बनाना है, एक क्वेश्चन 5 नंबर का है, 4 क्वेश्चन 20 नंबर का हो जाएगा। इसमें आपके लिए कोई भी ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, ये चारों क्वेश्चन में चारों क्वेश्चन बनाना है। Question number 2, give stages of language development. Language development का स्टेज कौन कौन सा है, लैंग्वेज कैसे कैसे डेवलप होता है, वो सारा स्टेज लिख देना है यहाँ पे। Question number 3, give characteristics of adolescent. मतलब किशोरावस्था के जो बच्चे होते हैं उनकी क्या विशेषता होती है? वो बहुत जल्दी एग्रेसिव हो जाते हैं, उनका जो एज होता है वो स्ट्रेस स्टॉर्म वाला होता है, वो वाला लाइन भी लिख सकते हैं। तो सारे कैरेक्टरिस्टिक्स लिख देंगे एडोलेसेंट के बच्चों का। Question number 4, examine the influence of socio cultural context on development. मतलब डेवलपमेंट के ऊपर सोसाइटी का और कल्चर का कैसे प्रभाव पड़ता है वो लिखना है। जैसे अगर विकास हो रहा है बच्चे का, उसकी सोसाइटी का असर उस पर कैसे पड़ेगा, उसकी संस्कृति का असर उस पर कैसे पड़ेगा, सोसाइटी और कल्चर दोनों का बताना है। इसको बताने के लिए वाइगॉट्स्की की एक थ्योरी है, वाइगॉट्स्की की थ्योरी ही यहाँ पे लिखाएगी। और वाइगॉट्स्की की थ्योरी लिखने में आप लोग ध्यान दीजिएगा, सोशियो कल्चरल वाला जो ट्रायंगल है, एक फिगर उनका, वो बनाइएगा ज़रूर, और साथ में जेड पी डी क्या होता है वो ज़रूर एक्सप्लेन कीजिएगा, स्कैफोल्डिंग क्या होता है वो ज़रूर एक्सप्लेन कीजिएगा, और फिर बताइएगा कि सोसाइटी और कल्चर यानी कि सोशियो कल्चरल डेवलपमेंट पे कैसे असर डालेगा वाइगॉट्स्की के अकॉर्डिंग। मतलब इसमें वाइगॉट्स्की का थ्योरी लिख देना है, वही चीज़ यहाँ पूछा गया है।
केवल क्वेश्चन पढ़ के नहीं पता चलेगा कि ये वाइगॉट्सकी का ही थ्योरी है। अगर जो लोग जानते होंगे वो समझ जाएंगे कि ये उन्हीं का थ्योरी है। तो इसलिए बहुत आसान है उनकी थ्योरी, एक बार पढ़िए तुरंत से याद हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन को आप लोग बहुत अच्छे से अटेम्प्ट कीजिएगा। Question number five, write the difference between growth and development. Growth और डेवलपमेंट में क्या अंतर है? इन दोनों में बहुत सारा डिफरेंस होगा। एक जन्म के पहले से स्टार्ट हो जाता है, एक जन्म के बाद से हम लोग बस काउंट करते हैं, है ना। एक निगेटिव भी हो सकता है, एक निगेटिव नहीं हो सकता है, तो दोनों में सारा डिफरेंस लिख देंगे, बहुत सारा पॉइंट मिल जाएगा आपको। सेक्शन ए यहाँ पे ख़त्म हो गया। अब सेक्शन बी चालीस नंबर का है, उसको स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इस सेक्शन में चार क्वेश्चन दिया हुआ है, चारों बनाना है। एक क्वेश्चन दस दस नंबर का है, यानी कि चालीस मार्क्स का ये सेक्शन है। Question number six, what do you mean by speech and language development? Explain the factors affecting language development. मतलब कि स्पीच डेवलपमेंट या लैंग्वेज डेवलपमेंट करने से मतलब क्या समझते हैं आप लोग, क्या होता है लैंग्वेज डेवलपमेंट करना? लैंग्वेज डेवलपमेंट या स्पीच डेवलपमेंट करने का मतलब कि किसी को भी बोलने में कोई चीज़ का रुकावट नहीं हो, है ना, अपने भाषा पे उसका कमांड हो, यही होता है लैंग्वेज डेवलपमेंट करवाना। तो कौन कौन सी चीज़ लैंग्वेज डेवलपमेंट में असर डालेगी? इन्वायरमेंट डाल सकती है, वातावरण वैसा नहीं मिलेगा तो डेवलपमेंट नहीं होगा। जंगल में छोड़ दिया जाएगा तो कौन सा लैंग्वेज जानेंगे हम लोग? जानवरों वाला जानेंगे। चाइना में छोड़ देंगे तो चाइनीज़ लैंग्वेज डालेंगे। तो आसपास का एटमॉस्फेयर अफेक्ट डालता है, है ना, सराउंडिंग अफेक्ट डालता है, इन्वायरमेंट अफेक्ट डालता है, बहुत सारे फैक्टर्स होंगे, वो सारे फैक्टर्स यहाँ लिख देने हैं। इसमें और दिया हुआ है, मतलब इन दोनों क्वेश्चन में से कोई भी एक आप बना सकते हैं। Discuss the role of family, peer group, community and school in the development of child. एक बच्चे के विकास करने में फैमिली का रोल कहाँ तक है, उनके परिवार का रोल कहाँ तक है। परिवार अच्छा नहीं होगा तो बच्चे का डेवलपमेंट अच्छा नहीं होगा। पीयर ग्रुप का कहाँ तक रोल है, मतलब अगर एक बच्चा है तो वो कैसे बच्चों के दोस्ती में है, है ना, उसके पीयर ग्रुप कैसे हैं, किन लोग से उनकी दोस्ती है, इस पे बहुत डिपेंड करता है बच्चों का डेवलपमेंट। अगर उसका फ्रेंड सर्कल अच्छा नहीं होगा तो हो सकता है बच्चे भी अच्छे से डेवलप नहीं होंगे, तो हो सकता है बच्चों में भी निगेटिव चीज़ें ज़्यादा डेवलप होंगी। कम्युनिटी और स्कूल, ये सारे कैसे हेल्प करते हैं? समाज से भी बहुत चीज़ें सीखते हैं हम लोग, स्कूल से भी बहुत चीज़ें सीखते हैं। स्कूल भी सही होगा बच्चे का तो अच्छे से डेवलपमेंट होगा, ऑलराउंड डेवलपमेंट होगा। तो यही सब लिखेंगे, बारी बारी पूरा एक्सप्लेन कर देंगे। अब है question number seven. Question number seven में भी और दिया हुआ है, दोनों में से कोई एक क्वेश्चन लिखिएगा आप लोग। क्वेश्चन है examine the physical, mutual and social development of child. एक बच्चे का फिजिकल डेवलपमेंट क्या होगा उसको बताना है, कैसे हम लोग उसको टेस्ट करेंगे, जैसे उसका हाइट बढ़ेगा, है ना, वज़न बढ़ेगा, तो ये सब क्या है, फिजिकल डेवलपमेंट बच्चे में बढ़ रहा है। वेग करके हम लोग जान लेंगे, वज़न को नाप करके जान लेंगे, मेज़र करके जान लेंगे। तो फिजिकल ग्रोथ बच्चे में हो रहा है, ये कैसे एग्जामिन करेंगे, कैसे टेस्ट करेंगे। ये म्यूटल नहीं होगा, मेंटल होगा। यहाँ पे हिंदी में देखिए मानसिक दिया हुआ है, तो ये ना म्यूचुअल है ना म्यूटल है, ये मेंटल है। तो मानसिक डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं, I Q test वगैरह होता है ना, ये सब चीज़, रीजनिंग वगैरह का टेस्ट ले लेंगे तो मेंटल डेवलपमेंट भी जान जाएंगे। और सोशल डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं, सामाजिक डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं, सोशल डेवलपमेंट, जैसे सोसाइटी में वो लोगों से मिल रहा है नहीं, खेल रहा है नहीं, बग-, दोस्त बनाना उसे अच्छे लग, दोस्त बनाना उसे पसंद है या नहीं, तो ये सब सोशल डेवलपमेंट हो गया बच्चे का। तो सोशल डेवलपमेंट को कैसे चेक करेंगे? अगर मान लीजिए ग्रुप डिस्कशन के लिए बैठा दिए बच्चे को, बच्चा डिस्कस कर रहा है कि नहीं, इस तरीके से जान जाएंगे कि सोशल डेवलपमेंट बच्चे में हो रहा है, नहीं हो रहा है, क्या हो रहा है। तो बहुत तरीका है, उस टाइप से टेस्ट कर लेंगे। What do you mean by cultural difference? मतलब संस्कृति अलग-अलग होती है सबकी, तो इसका मतलब क्या है? संस्कृति अलग होती है मतलब, मतलब किसी का कल्चर ये कहता है कि आप नॉनवेज खा सकते हैं, किसी का कल्चर ये कहता है कि नॉनवेज खाना गलत है, और कोई कल्चर तो ये भी कहता है कि लहसुन और प्याज भी खाना गलत है। तो कल्चरल डिफरेंस बहुत होते हैं, अलग-अलग पर्सपेक्टिव से सही बोला जाता है, एक ही चीज़ को अलग-अलग पर्सपेक्टिव से गलत बोला जाता है। तो यही है कल्चरल डिफरेंस। अब ये कह रहा है कि इकोनॉमिक चेंज अगर होता है, जैसे मान लीजिए आर्थिक व्यवस्था किसी का चेंज हो गया, पहले अच्छा था फिर ख़राब हो गया, या पहले ख़राब था फिर अच्छा हो गया, या अर्बनाइजेशन हो रहा है, अर्बनाइजेशन का मतलब कि शहरीकरण हो रहा है, शहर बनते जा रहा है कोई भी चीज़, तो इसका असर एडोलेसेंट पे कैसे पड़ता है? इसका असर किशोरावस्था पे पड़ेगा, है ना। वो एडजस्ट नहीं कर पाते हैं, तुरंत चेंज होता है तो उनके शरीर में भी चेंज होते रहता है, जिसकी वजह से हार्मोनल चेंजेस के वजह से वो एडजस्ट नहीं कर पाते हैं चीज़ों के साथ। तो इकोनॉमिक चेंज भी उन पे असर डालता है और अर्बनाइजेशन भी उनके लाइफ पे असर डालता है। कैसे असर डालता है वही सब यहाँ लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर 8 जानने से पहले एक चीज़ आप लोग अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि बीएड का पेपर आप लोग देते होंगे या फिर अपने सीनियर्स वगैरह से पूछ के आपको ये चीज़ पता चल गया होगा कि बीएड के पेपर्स जो हैं या फिर कोई भी ट्रेडिशनल कोर्स का पेपर बहुत ज़्यादा मैच करता है, बहुत ज़्यादा। तो आप question paper को पिछले ईयर का सॉल्व करके ज़रूर जाइए, इससे आप लोग बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी हल्के में मत लीजिए। ये वीडियो आपके लिए ज़रा भी यूज़फुल रह रहा है तो आप लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, क्योंकि पेपर आप लोग भी ढूंढ रहे होंगे CHILDHOOD AND GROWING UP का, आपको नहीं मिल रहा होगा कहीं से भी से भी। फिर आप लोग हार करके इस वीडियो को सोचे होंगे कि यूट्यूब पे एक बार टाइप करके देखते हैं, शायद कोई डाल दिया होगा। तो कोई डाल तो दिया होगा, बट बहुत मुश्किल से ढूंढने होते हैं पेपर्स, और वीडियो बनाना भी बहुत हार्ड वर्क है। तो आप लोग हार्ड वर्क को रिकॉग्नाइज करके सपोर्ट कीजिए। Examine the problems of adolescent in India and role of teacher, family and community. मतलब भारत में एडोलेसेंट का क्या-क्या प्रॉब्लम है, उनकी क्या कठिनाइयाँ हैं इंडिया में।
और टीचर का रोल बताना है, फैमिली का रोल बताना है, कम्युनिटी का रोल बताना है। मतलब टीचर को क्या करना चाहिए एडोलेसेंट को लेकर के, किशोरावस्था के बच्चे को लेकर के, फैमिली को, कम्युनिटी को। जैसे अगर टीचर किशोरावस्था के बच्चे को पढ़ा रहे हैं, बच्चा जो है वो लर्न करके नहीं आया, टीचर उसको बोलते हैं बाहर निकलो, बच्चा तुरंत से रिप्लाई दे सकता है, अपोजिट बोल सकता है नहीं निकलेंगे। तो ऐसा क्यों हो रहा है, एग्रेशन उसमें क्यों आ रहा है? क्योंकि उसको ये लग रहा है कि अगर हम बाहर निकलेंगे तो मेरी बेइज्जती होगी, है ना। मतलब अपने ईगो पे ले ले रहा है वो, रिस्पेक्ट पे ले ले रहा है कि हम नीचे गिर रहे हैं या इस टाइप का, इसीलिए वो टीचर का डिसरिस्पेक्ट कर दे रहा है। उनको वो कह दे रहा है तुरंत से जवाब दे करके कि बाहर नहीं निकलेंगे। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे टीचर स्ट्रिक्टली नहीं करके दूसरे तरीके से उसको समझाएंगे, है ना। वो समझेंगे कि एडोलेसेंट का एज है, उसका हार्मोनल चेंजेस हो रहा है, इसलिए एग्रेशन आ रहा है, वो लड़कियों के सामने खड़ा होना नहीं प्रीफर कर रहा है, इस रीज़न से वो ऐसा कर रहा है। तो हमारा पर्पस क्या है, हमारा पर्पस है बच्चे को लर्न करा देना, है ना। पनिशमेंट देना तो पर्पस नहीं है, तो किसी और तरीके से उसको समझा बुझा करके, है ना, कि पढ़ना बहुत ज़रूरी है, पढ़ना, पढ़ने से बहुत फ़ायदे होंगे, तो इसीलिए वो पढ़ने के लिए मोटिवेट हो जाए, इसके लिए मना लेंगे उसको। बिल्कुल वैसे ही फैमिली का रोल बताना है, कम्युनिटी का रोल बताना है। जैसे फैमिली मेम्बर्स को एडोलेसेंट वाले बच्चों के साथ एज अ फ्रेंड मतलब ट्रीट करना होगा, दोस्ती बनाना होगा, तभी वो अपने क्लास में अगर उनका अफेयर होगा या कुछ भी कहीं भी कुछ भी होगा तो वो आकर के पेरेंट्स से बताएंगे, पेरेंट्स से छिपाएंगे नहीं, सुसाइड वगैरह नहीं करेंगे, डिप्रेशन में नहीं जाएंगे। कम्युनिटी समाज, समाज का भी बहुत रोल होता है, है ना। समाज में वो दोस्ती नहीं करेंगे, सब लोगों को अपने से कम समझेंगे। समाज में घुलना मिलना, दोस्ती करना, अपने बातें कहना, ये सब बहुत ज़रूरी है। त्यौहार नहीं मनाएंगे, शादियों में नहीं जाएंगे, तो ये सब चीज़ें क्या हैं? तो कम्युनिटी का भी बहुत रोल होता है एडोलेसेंट में, और इन सब का रोल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और करके है, इन दोनों में से कोई एक बनाइएगा। Examine the principles of development and their educational implications. Development के प्रिंसिपल कौन-कौन से हैं? एक प्रिंसिपल तो अभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी था, तो डेवलपमेंट का प्रिंसिपल आप लोग लर्न कर लीजिएगा, सिद्धांत क्या-क्या है विकास का। और एजुकेशनल इम्प्लीकेशंस, एजुकेशनल इम्प्लीकेशंस जिस भी क्वेश्चन में पूछेगा ना, मतलब कि पढ़ाने में उसका हम लोग कैसे यूज़ करते हैं, यही आपको बताना होता है। जैसे डेवलपमेंट का प्रिंसिपल है कि डेवलपमेंट जो है वो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, मतलब विकास जो है वो हमेशा होते रहता है, हमेशा होते रहता है, कंटिन्यूअस है, हमेशा होते रहता है। कब तक? मरने से पहले तक विकास हमेशा होते रहता है, ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। तो इसका यूज़ हम लोग एजुकेशन में कैसे करेंगे? तो एजुकेशन में ऐसे करेंगे कि लर्निंग भी एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, हमेशा लर्न करते रहेंगे, क्योंकि विकास हमेशा होते रहता है। तो अगर ओल्ड एज भी है तब भी हम सोचेंगे कि लर्न हम नहीं करें, अब तो नहीं सीख सकते हैं, तो ऐसा नहीं है, लर्निंग भी कंटिन्यूअस है। तो आप लर्न कीजिएगा तो डेवलपमेंट भी हो जाएगा, क्योंकि डेवलपमेंट भी कंटिन्यूअस है। अगर कोई लैंग्वेज ही सीखना है, जर्मन लैंग्वेज सीखना है और ओल्ड एज हो चुका है, फिर भी ओल्ड एज में भी सीख सकते हैं, अगर सीखेंगे तो डेवलपमेंट भी हो जाएगा, क्योंकि लर्निंग जो है वो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है और डेवलपमेंट भी कंटिन्यूअस है।
अब है क्वेश्चन नंबर नाइन, ये इस सब्जेक्ट का लास्ट क्वेश्चन है, लेकिन इस क्वेश्चन में भी दो क्वेश्चन दिया हुआ है, दोनों में से कोई एक आप बना सकते हैं। एक चीज़ ध्यान रखिए, इस पेपर में ऑप्शंस दिए हुए हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपको सारे पेपर में ऑप्शन मिलेगा, बाकी के पेपर्स में ऑप्शन नहीं होते हैं। आप बीएड का question paper, TLM, assignment, internship diary, सारा चीज़ हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। इसके अलावा आपको नोट्स भी चाहिए तो आप अबाउट में जाके हमारा ईमेल आईडी दिया हुआ है उस पर मेल कीजिए कि कौन से सब्जेक्ट का, कौन से ईयर का, कौन सा पेपर या कौन सा क्वेश्चन चाहिए, फिर वो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। उसके बाद आप ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आपको मिला या नहीं। What do you mean by constructive approach of development? Development का कंस्ट्रक्टिव अप्रोच क्या होता है? मतलब विकास होता है ना, तो विकास अगर हम लोग खुद से कर लेते हैं, खुद से कर लेते हैं मतलब प्रैक्टिस कर करके कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं, है ना, बना लेते हैं, डेवलपमेंट कर लेते हैं किसी चीज़ का, वही है constructive approach. Discuss the role of gender, caste and social class on handsome experience of child. एक बच्चे का एक्सपीरियंस हो रहा है, मतलब क्या हो रहा है, अनुभव हो रहा है बच्चे का, तो उसमें जेंडर का क्या रोल होगा, कास्ट का क्या रोल होगा, सोशल क्लास का क्या रोल होगा। जैसे देखिए जेंडर डिफरेंस होता है, मेल और फीमेल होता है, तो बहुत बार बच्चे को अपने फैमिली में भी फेस करना होता है, क्लास में भी फेस करना होता है। क्या फेस करना होता है? एक लड़की है, उसका एम होता है कि उसे आर्मी में जाना है, तो पेरेंट्स सिखाते हैं कि नहीं, उसमें जो है पुलिस में, आर्मी में तुम्हारा भाई जाएगा, तुम जो है वो डॉक्टरी वगैरह का पढ़ाई करो, टीचर का पढ़ाई करो। कास्ट, कास्ट में भी ऐसा होता है कि आप इस कास्ट के हैं तो ये मतलब होता है ना बहुत सारा डिस्क्रिमिनेशन है ना, भेदभाव वगैरह होता है। तो इन सब चीज़ का क्या रोल है, बच्चे, बच्चा कैसे अनुभव करता है, ये सब चीज़ वो सब लिख। और वाला क्वेश्चन है कि discuss the पियाजे theory of cognitive development and their educational implication. पियाजे की थ्योरी कौन सी है कॉग्निटिव डेवलपमेंट की? तो पियाजे की एक थ्योरी है कॉग्निटिव डेवलपमेंट का थ्योरी उसको बोला जाता है, जिसमें कि वो प्री ऑपरेशनल है ना, फॉर्मल स्टेज लास्ट वाला स्टेज है। पियाजे की थ्योरी लिखने में चार चीज़ आप लोग ज़रूर एक्सप्लेन कीजिएगा। स्कीमा क्या होता है, एसिमिलेशन क्या होता है, एकोमोडेशन क्या होता है, इक्विलिब्रेशन क्या होता है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है पियाजे की थ्योरी का। और उसके बाद एज ज़रूर बताइएगा जो वो एज दिए हुए हैं। इसका एजुकेशनल इम्प्लीकेशन बताना है, मतलब कि पढ़ाने में इनके थ्योरी को कैसे यूज़ किया जाता है। ये आपको आसानी से मिल जाएगा, अगर नहीं मिलता है तो आप कमेंट कीजिए। मेरे से नोट्स चाहिए तो आप लोग फिर ईमेल आईडी पे मेल कीजिए। यहाँ पे हमारे वीडियो को हम लोग एंड करते हैं। All the best for your examination. बहुत अच्छा लिखिए आप लोग, अच्छे से पेपर दीजिए। Thank you.